हाई फ्रेंस मैं हूँ आपके साथ यासमे जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद से ही चारों तरफ हलचल मची हुई है ग्री मंत्री अमिर्शा के फैसले के बाद लगाता सोचल मीडिया पर रियाक्शन्स आ रहे हैं इसे बीच बॉलिवुड आक्टरस गोहर खान ने भी जम्मू और कश्मीर के मुद्धे पर अपनी बात रखी गोहर ने ट्वीट कर सरकार से राज्ये में संचार की सुविधाओं को उपलब करवानी की कोशिश की है जम्मू कश्मीर पर मची हलचल के बीच आया गोहर खान का ये ट्वीट सोचल मीडिया पर काफी वारल हो रहा है गोहर खान ने जम्मू कश्मीर में सभी संचार सुविधाओं को बादिस किये जाने पर ट्वीच किया है उन्होंने लिखा है भारत सरकार से ये निवेधन है कि पुरे राज्ये में संचार की सुविधाओं को वापस पहले जैसा कर दिया जाए वहां भी परिवार रहते हैं जो एक दूसरे से जुड़ना चाहते हैं बच्चे रो रहे हैं क्योंकि वो अपने परिवार से और माता-पिता से संपर्ख नहीं बना पा रहे हैं काफ़े दिन गुजर गए हैं गोहर खान ने एक और ट्वीट किया है और लिखा है हाँ कश्मीर में कर्फ्यू लगा हुआ है लेकिन इतने लंबे समय के लिए क्यों? वो भी इंसान है अब उनके पास वास्तव में कोई विशेश अधिकार नहीं है लेकिन वो अब भी नागरिक है या उनके पास बुन्याद सुविदाओं का कोई अधिकार नहीं है तो देखा आपने गोहर का ट्वीट देखकर तो ऐसे ही लग रहा है कि वो मुदी सरकार से अपील नहीं कर रही है बलकि उन्हें सीख दे रही है बात करें गोहर कान की तो उन्हों ने यश्राज की फिल्म रॉकेट सिंग सिल्समान ओफ करियर से अपना डेब्यू किया था इसके बाद वो गेम इशकजादे, सीवर, बदरिनात की दुलहनियां और बेगम जान जैसे फिल्मों में नज़र आ चुकी है इसके अलावो वो बिग बॉस सेवन की भी विजिता रह चुकी है यह से आप गोहर कान की बातों से कितने सहमत हैं हमें कमेंच करके ज़रूर बताएं जवाब देने के लिए तयारू वगर में जो नो इस प्रण भाएं बोड़ नभी जी लाव नभी जी इस नेुटनियां सब्सक्राइब बुच्छे जो पुकुष रुचे आप नवी जब गूरी अग्रूशी आप इस पूर पूंजी पूर मुझा नवी जो पूरी टीजिव प्रव कर नियुकुष पूर में डिया प्रवार्व पूर गूर्व है पूरी प्रवार्व एक व्युक्ता को ऑन ivory कि Bigfoot उवे स्राइब से फ रही 25 की एप ईबेट जा यह झाय भाई जा चालों पुरिए जी ऋरू फ माई भाने स्राइब के साफ्याओ है मैंसडिबह को ब्सकेशन म Им हैस्टिन कोपर डिसENS कि मंझेंद है ऑन्रूंट मैं यहां भालबने सिय्द शेयाओ 2 Subscribe वाफ नो जो और वुंप्रिशन सब्सक्राव भी जाजा है और व्हड़ ऑनुपकर में ऑनुप को फिरस फैजिल ए न सब्सक्राव सी जान्या का रिए आप जान लिए फूंट में खट्राव टीयओ बाुटर है इस पो प्रेश ए इस प्रूंप फ्ट आपी प्रूंट कर दो एक लेसमे कि अब्रावाइ बीष थर ज करवाए्य्जार जा है अब्रावर्ट भी आप इन एक पर लेस्ट अवीज कर भी चक्राव्यज पुण्थरप्ट प्रेंट जा इंटे पीडिश्टीग इस युट फुश्टंप टॉट्वड्वार इससक्रावर इस निडा जा आभे घुटि ज उनोविग खेश कर राए जो फ Ernु ने चिए आड़न झाड मेन तो लुट रिए गूरा यू लु फूर शु ओल्नान सब दिciones खेशिख अज़ था अविटने चोमेải ट सब्सक्ट लों काहीं? is introduced members can move amendments and also start applying their mind because we have only two days left so we have to understand the importance he is capable i heard him and also have taken it positively so it's not rng it's not only that will there are two three one two bills and one resolution also once they come before you then you start reacting on that oh mr agreed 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 let's do six seven to have a notice the you are the leader of the opposition you are well aware of the rules you raised a relevant point it's important countries also taking note of the same what is happening and all it is the duty of the government to explain to the house the home minister told me that he is going to explain it and he says now itself is going to explain it let us first hear him and let them will also be moved and then we discuss place why do we know other than home minister other than home minister nothing else मैं आज जो रिवाइज अपना बिजनेस का लिष्ट है उसके अंदर आपने मुझे व्योस्ता दी है कि मैं दो संकल्प और एक बिल जो प्रिंटेट बिजनेस के अलावे में प्रस्तूत करूँगा इस पर डिटेल से चर्चा करेंगे और उसके बाद में मैं जबाब भी दूँगा और चारोग पर एक के बाद एक करकर डिविजन करना है तो डिविजन मगर मुझे भरोसा है कि चारोग चीजे पर एक सहमती हो जाएगी तो हम इस पर चर्चा करकर वॉटिंग करूँगे मान्य गुलाम नभी आजाद जी ने जो कहा कि कस्मीर की आग की जो स्तीती है उस पर चर्चा करनी चाहिए मैं उनसे एक ही निवेदन करना चाहता हूं कि चारोग दो संकल्प और दो बिल जो लेकर आए हैं वो कस्मीर इस्यू पर ही है उस पर आप अपना विचार रख सकते इस वक कस्मीर की आग की स्तीती पर भी रखी उस पर भी मैं जागी है अब मैं एक के बाद एक संकल्प और इंस परी आपर मिनिस्टर प्रेस्ट मोदै मैं संकल्प स्तूत करता हूं कि ये सदन अनुछे तीन सो सतर तीन के अंतरगत भारत के राष्ट्रपती द्वारा जारी कीजने वली निम्नन रिखित अधिस उतनाओं की सिपारीज करता है सम्विदान के अनुचे 303, 703 के अंतरगत, भारत के सम्विदान के अनुचे 307 के खंड एक के साथ, पठीट, अनुचे 307 के खंड तीन द्वारा परदत सक्तियों का प्रव्यक करते हुए, राष्टरपती संसत की सिफारिश पर ये गोशना करते हैं कि ये दिनांक जिस दिन भारत के राष्टरपती द्वारा इस गोशना पर अस्तक्सर किये जाएंगे और इस सरकारी इसे सरकारी ग्यजेट में प्रकासित किया जाएगा, उस दिन से अनुचे 307 के सभी खंड चौ्वर के समय ओनांकर साहा पकारी आप शुऽने पारी मुखनारते लागु ये इस जाएगी में पंट भी खंड लुवहुरब कालुन कैसा। कोई कानूनी दस्तावेच, मीन, अध्यादे, उंक्रियम, मीय, मीन, अधीसुत्ता, भीची, रुवाज, अथ्वा भारत के भूबाग में कानून के प्रवर्तन, अथ्वा कुल अनुन लिखी संधी, अथ्वा संजो दे, जैसे अनुचे 333 के अंतरवर प्रोष, परीकल्पी हो अथ अन्यथा ना हो, माने सभापति मौदय, मैं संकल्प प्रस्तूप करता हूँ, कि ये सभा भारत के राष्ट्रपती की दिनांग, 19 बिसेंबर 2019 की उद्धुष्णा के अनुरुप, जमू और कास्तिय की राज्य की विगाई सक्तियाई सदन्य निमीचों ने बेवन, जमू और कास्तिय की राष्ट्रपती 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 की राष्ट्रप मैं प्रस्ताव करता हूँ कि जम्मू और कास्मीर पुनगजन गुदेग दोजार उन्नीज को इनस्टापिक करने की अनुमती दिन जाए महादाए मैं प्रस्ताव करता हूँ कि जम्मू और कस्मीर आरक्षन अधिलियंग 2004 और संचोपन करने वाले गुदों को इनस्कापिक करने की परिशन दिन जाएगा